हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ऑनलाइन स्टडी बाइट्स मैं हूँ प्रतीक्षा आचारे और आज से में स्टार्ट कर रहे हैं आओ समझें विज्ञान कक्षाचे की पुस्तक और एक एक करके हर एक पॉइंट हर एक चैप्टर को बहुत ही बारीकी से पढ़ेंगे और महान व्यक्तित्तों की मैं बुक अप्लोड कर रही हूँ ऐसे ही दीरे-दीरे करके हम सारी बुक्स यहां पर अप्लोड कर देंगे जिससे कि आपको जगह-जगह से बुक्स ढूंडना ना पड़े तो एक ही जगह सारे सब्जेक्ट की बुक मिल जाएगी आपको और ये पड़ें यहां से आपको बहुत सारी ऐसी चीज़े मिलेंगी जिनसे कोशन अक्सर एक्जाम में पूछ लिये जाते हैं और अगर आपने पढ़ा होगा तो आप उस कोशन का आंसर जो है आसानी से दे पाएंगे तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और ये आप देख सकते हैं बेसिक सिक्षा अभयान के तहत ये बुक चलाई गई हैं जो कि गौर्वर्मेंट स्कूल में पढ़ाई जाती हैं तो ये जो बुक है 2019 और 2020 सेशन की है यानि कि बिलकुल नई बुक है इसी समय की करंट की बुक है तो इसले बस काफी चेंज हो जुका है पुरानी बुक से न कोशिश करें कि आप 2019 और 2020 की बुक से ही अपने नोट्स तयार करें तो इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है उननिस 2020 की जो बुक है वो यहां पर इस चैनल पर सारी अप्लोड की जाएंगी तो किताब हैं जरूर पढ़ें इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें तो चलिए विशे सूची देख लेते हैं कि क्या क्या आप पढ़ने वाले इस बुक में और आपको विशे सूची देखके ही समझ में आ जागा कि कितनी जरूरी है यह बुक पढ़ना और कितनी इंपॉर्टेंट है आपक अनुकूलन तो देखे आपके शुरू के ही चप्टर ऐसे हैं कि आपने देखा होगा कि अगर आपने प्रीवेस यह के पेपर देखे हैं किसी भी एक्जाम के जिसमें साइंस या एवेस पूछा जाता है तो यहां से प्रश्ण जरूर बनकर आते हैं तो यूपी टैठ हो य प्रकाश वायू जल और कंप्यूटर तो यहां पर 17 चैप्टर दिए गए हैं और 17 चैप्टर को हम एक एक करके एक एक वीडियो में अपलोड करेंगे अगर कोई चैप्टर बढ़ा होगा तो वीडियो दो भागों में भी बढ़ सकता है लेकिन छोड़ना कुछ भी नहीं ह चाहें थोड़ा ज़्यादा पढ़ने पर पढ़ेंगे सब कुछ तो चली चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज कि फ़र्स चैप्टर से तो पहला चैप्टर है थोड़ा इंतो बनता ही है तो फ़र्स चैप्टर तो थोड़ा ऑनुद्र बैनिक जीवन में विज्ञान विज् जवाब है वो आपके पास नहीं होता तो आप किसी बड़े के पास जाते हो उन प्रशनों का उत्तर ढूणने गया उत्तर मांगने या फिर ऐसे इंसान के पास जाते हो जिसको उसके बारे में पता हो जानकारी हो जो आपके प्रशनों का जवाब दे पाए तो ऐसे ही यहां प बाद जमीन पर क्यों गिल जाती है प्रैशर कुकर में खाना जल्दी कैसे बनता है दूद से दही कैसे बनता है फ्रेज में समान ठंडा कैसे रहता है चिडिया जो है कैसे उड़ती है उसकी मां का इन प्रश्णों का जो जवाब था उसकी मां के पास नहीं था तो वो कह दे द प्रवालों के जो जबाव हैं, वो हमारे आसपास की दुनिया से ही सम्मंदित है। मनुश्य में हर चीज को जाने, समझने की उत्सुकता होती है। और उत्सुकता देखने, छूने, स्वाद चक्खने या सुनने के कारण उत्पन होती है। तो ये देखना, छूना, सुनना, स्वार चखना, सुनना तो ये क्या है? ये हमारे पांस सैंसिस हैं जो हमारे आसपास की दुनिया को हम इन पांस सैंसिस के द्वारा जान रहे हैं हमारे सवालों के जवाव हैं सैंसिस से मिल रहे हैं ठीक है तो हमारे मन में तरह-तरह के सवाल उठते हैं उसे उत्सुकता कहते हैं विज्ञान इन सवालों का उत्तर देने की कोशिश करता है सीमा ने कहा ठीक है लेकिन विज्ञान कैसे इन सवालों का उत्तर देता है तो सिक्षिका बोलती है कि यह जानने के लिए हमें यह समझना होगा कि वैग्याने किस तरह से कारे करते हैं यह नहीं कि कोई भी प्रॉब्लम होई और उसका कोई भी solution निकालके आपको दे दिया अब आप सहो सकते हो कि इस समय कोरोना चल रहा है काफी मुश्किलों से देश लड़ रहा है फिर भी कोरोना की कोई vaccine इतनी जल्दी नहीं आ रही यह नहीं है कि कोई भी vaccine कोई भी दवा बना के आप लोगों के सामने पेश कर दी काफी सारे steps होते हैं उसके बाद जब पूरा निरिक्षन हो जाता है जब confirm हो जाता है कि यही दवाई है यही best है तब आप लोगों के सामने वो चीज पेश की जाती है तो सिक्षिका बोली है यह जानने के लिए हमें समझना होगा कि विज्ञाने किस तरह से कारे करते हैं वे जिस समस्या का हल्क होजना होता है तो सबसे पहले उसका सूख्षम अवलोकन करते हैं और उससे सम्मंदित सभी जानकारिया एकत्रित करते हैं एकत्रित जानकारी के द्वारा वे अपने उत्तर के बारे में कल्पना करते हैं और इस तरह किसी सिधान की रशना की जाती है सिधान की रशना ही सवाल का सबसे अच्छा समाधान होता है और सिधान की पुस्ति के लिए बार बार प्रयोग करना पड़ता है ताकि यहां विश्वास होने लगे कि इस समस्या का सबसे अच्छा समधान यही है अलग-अलग तरह से आप वो चीज़ करके देखोगे और जो बैस्ट होता है जब आपको लग जाता है कि यही इसका सही आंसर होगा तब आपको तसली होती और तब आप उस चीज़ को दुनिया के सामने रखते हो सिक्षिका ने बताया जैसे सीमा का सवाल था कि वस्तुएं हमेशा जमीन पर ही क्यों गिरती है तो आप रोज देखते हो कि अगर आप कोई भी चीज़ हवा में उच्छाल रहे हो या फैक रहे हो तो वो जमीन पर गिर जाती है क्या ऐसा हर जगे होता है हर वस्तुए के साथ होता है तो सीमा को सोचने के लिए का तो सीमा ने यही कहा कि हां किसी भी वस्तुए को चालोगे हर जगे यह नहीं कि आपके घर में ही वो चीज़ गर रहे है आप कहीं पर भी किसी वस्तुए को चालोगे तो वो उपर जाके नीचे आनी ही आनी है अगर आप ऐसा कर पाएंगे कि हर तरह की वस्तू जैसे फूल हुआ, पत्थर हुआ, सिक्के हुए, कपड़े हुए, चाहें जहां भी गिराएं, वापस जमीन पर गिरते हैं, तो इसे देखकर महान जो विज्ञानिक थे, कौन थे महान विज्ञानिक? प्रत्वी पर हर वस्तू को गुरुत्वा कर्शन के कारण अपनी तरफ खींशती है, किसने कहा आएगे? आईजेक न्यूटन ने, जिसकी वज़ह से प्रतेग वस्तू प्रत्वी पर गिरती है, तो सीमा अपने प्रशन का इतना सरल उत्तर पाकर उच्साहित हो गई, और आप आपके मन में भी बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं, और जिनका उत्तर आपको मिल जाता है, तो आप सोचते हो, और इसका आंसर तो आसान होता है, लेकिन वो आंसर निकला किस तरह से? वो चीज थोड़ी ट्रिकी होती है, वो चीज थोड़ी जटिल होती है, तीके, ऐसे ही सिक वैज्यानिक किसी भी समस्या, जिग्यासा का समाधाम प्राप्त करने के लिए, वैज्यानिक विधी के विविन चर्णों के द्वारा निसकर्ष निकालते हैं, तो चरण कौन-कौन से थे? तो एक्जामपल से समझेंगे, तो पहला है जिग्यासा, यानि कि आपके मन में जि अथर का टुकड़ा पानी में फैंका और वो डूब गया, तो मैं सोचूंगी कि यह डूबा क्यों हो, यह तो बहुत हलका था, ठीके फिर आया परिकल्पना, फिर आपने सोचा उसके बारे में, अगर मैं इसकी जगे कोई बड़ा टुकड़ा डालूंगी, या मिट्टी का कोई टुकड़ा डालूंगी, तो वो भी डूबेगा, तो आपने सोचा उस चीज के बारे में, फिर आप करोगे परिक्षन, सोच लिया तो पिर आप काम भी तो करके देखोगे न, फिर आपने वो काम करके देखा, आपने कोई मिट्टी का गोला बनाया, और उसे पानी में डालने के सोच लिया, फिर आपने उसे पानी में डाल दिया, यानि कि उसका निरिक्षन किया, देखा कि वो गोला जो है मिट्टी का वो डूब चुका है, फिर आपने निरिक्षन सिर्फ एक चीज का नहीं किया, आपने उसे विसलेक्षन और वर्गी करण भी किया, यानि क आप सिर्फ गोला डूबो के नहीं देखूगे, आप सोचोगे कि अब मैं और मिट्टी के बरतन लाती हूँ या और मिट्टी की चीज लेकर आता हूँ, उनको डुबा कर देखता हूँ कि क्या सभी चीजें पानी में मिट्टी की डूप जाती हैं, तो आपने अलग-अलग न इवला बनाओगे, आप देखोगे वो तैर रहा है, लेकिन जो मिट्टी का गोला है, वो डूप गया है, तो आपने वर्गी करण कर लिया कि कौन-कौन सी चीजetlen जो तैरती हैं, और कौन-कौन सी चीज जो डूब जाती हैं फिर आपने उस चीज के बारे में नोट्स पनाए अभी लेखन किया उस चीज को और अच्छे से देख देखके उसके बारे में लिख लिया फिर आप पुनर विचार करोगे कि अगर मैं उस मिट्टी के गोले को थोड़ा सा अलग आकार दे दूँ उसे न नाओ जैसा तो वो तैरता रहेगा तो यह आपने निसकरश निकाल लिया फिर यह हो गया नया प्रयोग फिर आप उसे देखोगे कि अगर मैं उस गोले को किसी नाओ के उपर अग दूँ तो क्या वो डूबएगा या तैरता रहेगा फिर आपने उस मिट्टी का गोला साध एक नया प्रयोग बनकर आ जाएगा तो ये होता है विज्ञानिक विधी ये होते हैं विज्ञानिक विधी के भिविन्ने चरण कौन सा जिग्यासा परिकल्पना परिक्षन निरिक्षन विसलेक्षन अभी लेखन पुनरविचार निशकष निकालना और नया प्रयोग तो ये फिर आता है दैनिक जीवन में विज्ञान की देन, काफी सारी चीज़ें हैं जो विज्ञान के द्वारा दी गई हैं, यह आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो, कि पहले टाइम में हमारे पास बिलकुल भी कोई भी सुविदा की चीज़ें नहीं थी, और आज कितनी सारी सुविदा जनक चीज़ें हमें विज्ञान ने प्रदान की हैं, चाहे वो रेल गाड़ी हो, यात्रा करने के लिए, चाहे वो कार हो, चाहे वो टीवी हो देखने के और इस समय सबसे अच्छा दारण आपके हाथों में मोबाइल, जो कि विज्ञान की ही देन है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जो विज्ञान में दी गई हैं, विज्ञान के द्वारा दी गई हैं, उत्तम बीच, आज हम देखते हैं, नहरे के सिचाई के लिए पंप की ट्लीए और अटेली वीजन पर डेख सकते हैं, मोबाइल पॉन पर हम दूर किसी से कर सकते हैं, मोबाइल, विज्ञान की ही देन हैं, तो इस चीजों की देन हो और इस चीजों से इन चीजों से आप भली बाती परचित हैं तो मुझे बहुत जारा डीप में जाने की जरुरत नहीं है तो यह आप देख सकते हैं यह सारी चीजें फोटो देए रखिए दूर संचार पढाली रेल गाड़ी बस हुआ कार हुआ ट्रेक्टर हुआ टेली विजन हुआ मोबाइल फॉन हुआ यह सब विज्ञान की देन है अब आगे बढ़ते हैं परमपरागत एवं वर्दमान परिप्रेक्ष में बिविन छेत्रों में विज्ञान की भूमिका बिविन छेत्रों में विज्ञान ने अपना योगदान दिया है किस तरह विज्ञान की वज्ज़ से क्या चिंज्ज़ आएं जैसे भोजन के लिए मिट्टी के चूला होता था अब गैस चूला है इंडक्शन को कर है माइक्रोवेव है अवन है क्रशी के लिए बैल और कुए होते थे इस समय ट्रैक्टर है नहरे है ट्यूब वैल है यातायाद के लि अच्छे से जानकारी है आगे बढ़ लेते हैं विज्ञान के दुरुपयोग से उत्पन समस्याएं विज्ञान ने अनेक असंभव लगने वाली बातों को भी संभव कर दिया है लेकिन जीवन का कोई भी छित्र ऐसा नहीं बना है जिसे विज्ञान ने प्रभावित ना किया हो विज्ञान से मनुष्य को जहां अपार सुवदाएं प्राप्त हुई हैं वहीं उसके दुरुपयोग भी हैं असायमित उपयोग से अनेक समस्याएं भी उत्पन हुई हैं जैसे विज्ञान की प्रवगति के पलसुरूप यातायात के चेत्र में पैट्रोल डीजल चाले वहानों की ब्रधी के कारण क्या हुआ है परियावरण असंतलिक और प्रदूशित हो रहा है क्योंकि गाडियों में से धुए निकल रहे हैं जो कि हमारे वातावरण को गरम और प्रदूशित कर रहे हैं रसायनिक उर्वरकों और कीट नाशक दवाओं के उपयोग से क्या ह हुआ है क्रिशी उत्पादन में अत्यदिक ब्रद्धी हुई है लेकिन अनुचित प्रयोक से क्या होता है म्रदा प्रदूशन होता है जल प्रदूशन होता है देखिए इनसे संबंदित कोश्यन भी आया कि रसायनिक उर्वरकों और कीट नाशक दवाओं से कौन सा प्रद क्या घट्टी जा रही है भूजल के असयमित दोहन से भूजल इसतर नीचे खिसकता जा रहा है जिससे कुए और तलाफ सूकते जा रहे हैं तीव्र ध्वनियां उत्पन्न करने वाले संगीत लावड स्पीकर आदी से कौन सा प्रदूशन हो रहा है ध्वनी प्रदूशन हो रहा है रीडियो धर्मी विक्रण की कारण प्रत्वी पर जीवन के अस्तित्तों का भय उत्पन हो गया है ओजोन परत में छिद्र वायू प्रदूशन के कारण बन रहे हैं परमाणों उर्जा के अनुचित प्रयोक से हिरोशिमा और नागा साकी में पलक जपकते ही लाखों लोगों के जीवन का अंत हो गया रेफिजरेटर और एयर कंडिशनल में प्रयोक्त गैसों से वायू मंडल में क्लोरो फ्लोरो कारवन की जो माता थी उसकी ब्रद्धी हो रही है जिससे ओजोन परत का निरंतर छनन हो रहा है सडकों पर डोड़ते वाहनों का जो धुआ है प यहां पायदा भी हुआ है तो वहां पर विज्ञान से कहीं कहीं नुकसान भी हुआ है अत्यदिक जो यूज है कहते हैं हर चीज की जो अती होती है वो नुकसान देही होती है तो सेन यहां पर भी है वैज्ञानिक हो जो मैं भारती एबं विदेशी विज्ञानों का किया साथी दूसे थे शुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषुषु महरपूर्ण योगदान दिया है फिर है आरे भट ने पाई ये देखिए का मान तथा श्री धराचारे वर्ग ने सम्मीकरान का हल देने वाले प्रथम गड़े तक ये हैं तो हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से बारिकी से पढ़ें ठीक है नोट्स बनाना चाहें तो आप विग्यानिक एवं उनकी खोजों की तालिका 1.2 और 1.3 में धर्शाए गई है तो भारति विग्यानिक एवं उनका योगदान देख लेते हैं 1.2 में सबसे पहले जगदीश चन्रबसू जिन्होंने पौधों की संवेदन शीलता में योगदान दिया है फिर है सरसीवी रमन जिन्होंने प्रकाश की प्रकीरन छेतर में योगदान दिया है फिर है एस रामा नुजम संख्या सिद्धान से संबन देख है एस एंबोस क्वांटेम मेकेनिक्स गौट पॉर्टिकल से संबन देख है मेगनाच साहा तापे आयनी करण से संबन देख है टीया शेशादी और अनुसंधान से संबन देख हैं डॉक्टर एपीज अब्दुलकलाम प्रक्षेपरशास और मिसाइल मैन भी इनको कहा जाता है डॉक्टर एपीज अब्दुलकलाम को कस्तूरी रंगन प्रक्षेपरशास डॉक्टर हर गोविंद खुराना आनुवांशी की कोड की स्थापन कोशिन किस तरह से आएगा कि आपको कोई भी एक नाम दे दिया जाएगा मालीजे जगदी शन्रबोस किस संबन दिया है और आपके सामने चार ओप्षन होंगे कोई भी चार ओप्षन हो सकते हैं जैसे पौधे की समवेदन शीरता प्रकाश का प्रक्रिण संक्या सिध्धान या फिर परमानू तो आपका सही आंसर आपने पढ़या होगा ये बुक पढ़ी होगी तो आपका सही आंसर क्या होगा पौधों की समवेदन शीरता होगा तो इसी तरह से कोशन पूछा जाता है एक्जाम में तो आप जरूर ध्यान रखें तो चली इसी के साथ आगे लेते हैं तो यहां पर कुछ पिक्चर से रखें यह आप देख सकते हैं आर्यभर्ट सीवी रमन होमी जहांगीर भावा कलपना चाबना और डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम फिर पढ़ लेते हैं देशी जो विदेशी विज्ञानिक थे उनका योगदान इसमें और लग यहां तक ही ऊपी पी-बी-च-ईस के एक्जाम में भी इस तरह की के कोश्शन आते हैं तो यह मतस渡 कि सिर्फ Uptech की देख कर रहे तब WhatsApp की त्यारी कर रहे तब और गती के सिद्धान के बारे में नोंने बताया है चार्स बेबेस कंप्यूटर के पिता कहे जाते हैं माइकल फेराडे डाइनमो के विलियम रॉंट जेन एक्सरे जॉन लॉगी बेर्ट ने अविश्कार किया है टेलिवीजन का अलबर्ट आइस्टीन ने हमें फोटो इलेक्ट्रेनिक प्रभाव के बारे में बताया है तो ये थे विदेशी विज्ञानिक और यहां पिक्चर साब देख सकते हो तो विदेशी विज्ञानिकों के बात चलि कुछ और भी जाने देख लेते हैं भारती एबं बिदेशी विज्ञानिक जिनने नोबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है कौन-कौन है जिनने नोबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है सर्व सीवी रमन हर गोविन खुराना सुब्रिम अन्यम चंडशेकर अलबर्ट आइंस्टीन मैडम क्यूरी, एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ये सभी ऐसे विज्ञानिक हैं जिनने नोबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है तो कोशन किस तरह से आ सकता है कि इन में से कौन नोबल पुरुसकार सम्मानित विज्ञानिक है या आपको ऐसे नाम दे दे जाएंगे उसमें से एक नाम ऐसा होगा जिसे नहीं मिलाओगा तो कोशन ऐसे भी आ सकता है कि कौन नहीं है तो आपको ध्यान रखना है फिर है इस रो जिसे कहते हैं भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान ठीक है आप पिक्चर भी देख सकते हो भारत में अंतरिक्ष अन्विक्षन तथा अंतरिक्ष प्रोध्योगी की के विकास एबं उसके अनुप्रियोक का कारेर भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान जिसे इंडियन स्पेस रिसल्स ओर्गिनाइजेशन द्वारा किया जाता है ठीक है इससे संचेप में क्या कहते हैं इस रो भी कहते हैं और इसकी स्थापना कब हुई देखें मोस्ट इंपोर्टेंट है ध्यान रखिएगा इस रो की स्थापना 15 अगस्ट 1979 को हुई इस रो का मुख्याले कहां पर है फिर से मोस्ट इंपोर्टेंट बैंगलूरू में है यहां क्या होता है क्रत्रिम उबग्रहों को डिजाइन करके निर्मान किया जाता है क्रत्रिम उबग्रहों भी ही प्रत्वी की परिक्रमा करते हैं क्रत्रिम उबगरह अंतरिक्ष में कुछ प्रमुक उद्देशियों के लिए प्रक्षेपित किया जाते हैं जिनमें दूर संचार, मौसम विभाग संबंदी अध्यान, आपदा प्रवंधन, नौवहन और समर पे दूरस्त शिक्षा संबंदी उबगरह आधी प्रमुक हैं तो यहाँ पर हमारा जो दैनिक जीवन का चैप्टर था, वो एंड होता है, हमने इस चैप्टर में क्या क्या सीखा, हमने सीखा डैनिक जीवन में विज्ञान की देन ने जीवन को सरल और सुख मे बनाया है, विविणन चेत्रों में विज्ञान के योगदान से विकास हो सका है विज्ञान की खोज और अविशकारों का दुरुपयोग भी हो रहा है जैसे परिमाणु वं हाइडोजन वं प्रक्षे परपास्त्रों आदि का निर्माण हुआ है ठीक विज्ञान की प्रगरती के फलसरूप वहानों कीट नाशक दवाओं के उत्पादन आदि में अत्यदिक ब्रधी हुई है जिससे भरती जन संक्या की मांगों की आप पूर्ती तो हुई परन्तु इससे पर्यावण असंतुलन और प्रदूशत हो रहा है और मानव जीवन संकट में होता जा रहा है तो यह सारी चीज़ें हमने सीखी तो चलिए अभ्यास करके देख लेत न्यूटन इसका सही आंसर है फिर है वैग्यानिक विधी का चलर नहीं है तो हमने जिग्यासा पड़ा था जिसमें प्रशन करना होता है परिक्षण पड़ा था निरिक्षण पड़ा था तो आंसर थर्ड जो है वो बिलकुल सही है जो सिध्धान्त है वो वैग्यानिक विदेशी वग्यानिक हैं और हर गोविन खुडाना भारतिय वग्यानिक हैं फिर आगे ओजोन परत में छिद्र का कारण क्या है जल प्रदूशन ध्वनी प्रदूशन वायू प्रदूशन या इन में से कोई नहीं तो ओजोन परत में जो छिद्र का कारण होगा वो कौन सा हो वायू प्रदूशन ऑप्शन सीज का सही आंसर है ठीक है इसी तरह से निम्लिकित प्रशनों के उत्तर दो भारतिय दो विदेशी वग्यानकों के नाम तो आप उने पड़े हैं यहां पर चली मैचिंग कर लेते हैं विदेशी और भारतिय विदेशियों के नाम अगर मैं बता है अब का और खा को मिलान कर लेते हैं एपी जे अब्दुल कलाम इन्होंने क्या किया है इन्होंने प्रक्षेपर शास्र की खोच की मैडम क्यूरी ने क्या किया है मैडम क्यूरी जो है इन्होंने रेडियम का जन्मदाता इन्होंने रेडियम और पॉलेनियम की खोच वोल्त जैसा की इनके नाम से वोल्ट चार सो चालिस वोल्ट तो विद्धूच सैल की इन्यों ने खोच खी है वोल्ट ने विद्धूच सैल की माइकल फेराडे डायनमो खोच खी है और गैलीली car दुर्बीन की खोशी है तो यह हमने मैचिंग कर लिया तो अगर आप एक बार करके दिखेंगे अगर आपने चेप्टर पढ़ा होगा तो आप आसानी से मैच भी कर सकते हैं और किस तरह का भी कोशन आ जाएगा आप एक्जाम में उसको सही करके आएंगे तो अब आता है रिक यदिक उपयोक से म्रिदा प्रदूशन होता है ठीक है डैष काल से महान शल्यचिकित सक थे तो मैंने शल्यचिकित सक आपको किसे बताया शुश्रुट को धियान रखिए साथ को अपने आप ही याद हो जाएंगे चल्ट हैं वह काय चिकित सके संसे समझनने थे ओर शुश् तो इसी के साथ यहां पर यह चैप्टर एंड होता है जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वह हमने पढ़ी आप चाहें तो दो तीन वह वीडियो जरूर देखें और नोट्स पना लें जिससे की लास्ट टाइम एक्जाम के टाइम पर आपको बहुत सारी चीज़ें एक सा एक ही जगह मिल जाएं और आप उसका अच्छे से रिवीजन कर सकें तो इस तरह से सारे वीडियो सारे सब्सक्राइब करें जो भी इंपॉर्टेंट कोशन होंगे वह आप तक पहुंचाए जाएंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करन बिल्कुल भी नबूलें लाइक करने में कंजूसी ना करें तो प्रीज लाइक और शेयर जादा से जादा करें अभी एक लिए नहीं बाइबाए टेक कियर और थेंक्स पॉर वाचिंग